आज हम बात कर रहे हैं, हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम बात कर रहे हैं एमपीपीएससी द्वारा आयोजित 2016 2016 adpo paper की। तो इससे पहले बता दें कि दो पार्ट हम डाल चुके हैं और 80 क्वेश्चन हम सॉल्व करवा चुके हैं और इस वीडियो में अब हम आगे के क्वेश्चन देखते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि MP ADPO 2020 में वैकेंसी आ सकती हैं या 2021 तक यह एग्ज़ाम होगा। तो प्रीवियस ईयर के पेपर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं और उनसे काफ़ी क्वेश्चन आते हैं और उनसे हमें काफ़ी कुछ जानने को मिलता है कि किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। तो 80 नंबर का क्वेश्चन था कि information technology act 2000 came into force on, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 लागू हुआ था। तो यह M P P S C 2020 में इस बार क्वेश्चन आया था कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट किस ईयर का है, 2000 का है, 2001 का है, 2002 का है या 2003 का है। लेकिन यहाँ पर उन्होंने पूछा है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 का है, 2000 ईयर का है, लेकिन वो किस मंथ का है। तो ऑप्शन में फर्स्ट सितंबर 2000, फर्स्ट अक्टूबर 2000, 17 अक्टूबर 2000 या 17 सितंबर 2000। तो राइट आंसर है 17 अक्टूबर 2000। जे मैं आपको MP ADPO Madhya Pradesh के सरकारी वकील के एग्जाम सॉल्व करवा रहा हूँ और मैं MP ADPO का सिलेबस भी बता चुका हूँ। MP ADPO ने अपना सिलेबस चेंज किया है, 5 यूनिट जनरल नॉलेज की और 10 यूनिट लॉ की हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है under which section of the IT act 2000 asymmetric crypto system has been defined. Option है section two one D, section two one E, section two one F या सेक्शन टू वन जी। तो इसका राइट आंसर है सेक्शन टू वन एफ। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है 82 नंबर का क्वेश्चन कि the adjudicating officer under section 46 of the IT act shall exercise jurisdiction to adjudicate the matter in which claim of loss does not exceed 2। तो इसका ऑप्शन है 2 करोड़, 5 करोड़, 7 करोड़ या 8 करोड़। तो इसका राइट आंसर है 5 करोड़। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या person shall not be qualified for appointment as a presiding officer of a cyber appellate tribunal unless he is or has been or is qualified to be. तो जज होना चाहिए सुप्रीम कोर्ट का उसे, या जज हाई कोर्ट का होना चाहिए, या जज डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का, या none of these is correct. Question है कि साइबर अपील अधिकरण के पीठासीन अधिकारी के रूप में नियुक्त होने के लिए अर्हत व्यक्ति अर्हत नहीं होगा जब तक कि वह यह रह चुका है। तो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश, उसे जज ऑफ हाई कोर्ट रहना चाहिए। नेक्स्ट है which of the following cases related to information technology act. काफ़ी इंपॉर्टेंट केस है Shreya Singhal versus union of India का। यह IT act से रिलेटेड है और काफ़ी चर्चा में रहा और कई बार पूछा जा चुका है जुडिशरी एग्जामों में भी कि निम्नलिखित में से कौन सा वाद सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम से संबंधित है। ऑप्शन है ललिता कुमारी वर्सेज उत्तर प्रदेश राज्य, लता सिंह वर्सेज यूपी स्टेट और Charu Khurana versus union of India और Shreya Singhal versus union of India. तो Shreya Singhal versus union of India IT act से रिलेटेड केस है और लीडिंग केस लॉ पूछे जाते हैं।
अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है 85 नंबर के क्वेश्चन की, which of the following section of the IT act relates to authentication of electronic record. Electronic अभिलेख का अभिप्रमाणीकरण निम्नलिखित धाराओं में से किससे संबंधित है? ऑप्शन है सेक्शन 3, सेक्शन 4, सेक्शन 5 है नन ऑफ these is correct. तो राइट आंसर है सेक्शन 3। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की कि who will be investigate offences under the IT act, मतलब सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम के अधीन किसी भी अपराध का अन्वेषण कौन करेगा? ऑप्शन है certifying authority, controller of certifying authority, police officer not below the rank of inspector और डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, जिसे हम डीएसपी कहते हैं या उप पुलिस निरीक्षक। तो इसका राइट आंसर है police officer not below the rank of inspector, मतलब ऐसा पुलिस अधिकारी जो निरीक्षक की पंक्ति से नीचे का ना हो। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 87 नंबर का, जो MP ADPO Madhya Pradesh ADPO 2016 के एग्जाम में आया था कि सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम की किस धारा को उच्चतम न्यायालय ने असंवैधानिक घोषित किया। कई बार पेपर में आया है, 2018 तक यह काफ़ी पूछा गया है, अभी भी पूछा जाता है, लेकिन यह जब करंट अफेयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाता था कि which of the following section of the information technology act has been declared unconstitutional by the Supreme Court. Option है सेक्शन 66A, 65A, 66 या 70। राइट आंसर है 66A। धारा छियासठ ए को सुप्रीम कोर्ट ने असंवैधानिक घोषित कर दिया था। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है तो अब देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूचना, यह नेक्स्ट क्वेश्चन सॉरी डिलीट कर दिया गया है 88 नंबर का क्वेश्चन। काफ़ी क्वेश्चन इसमें डिलीट भी किए गए हैं, जैसा कि मैं आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूं। अब बात करते हैं 89 नंबर के क्वेश्चन की कि सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 के अंतर्गत साइबर आतंकवाद का अपराध किए जाने पर निम्न में से कौन से दंड से दंडित किया जाएगा। Under the provision of the Information Technology Act 2000, offence of cyber terrorism shall be punished by which sentence from the following. मतलब सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 के अंतर्गत साइबर आतंकवाद का अपराध किए जाने पर किस क्या कौन सा दंड आपको मिलेगा। ऑप्शन है 10 वर्ष कठोर कारावास मिलेगा, 10 वर्ष साधारण कारावास और 5 लाख रुपए तक का जुर्माना मिलेगा, आजीवन कारावास मिलेगा या 7 वर्ष कठोर कारावास एवं तीन वर्ष 3 लाख रुपए तक का जुर्माना। तो इसका राइट आंसर है may extend to imprisonment of life, मतलब आजीवन कारावास तक। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है घरेलू हिंसा से महिलाओं के संरक्षण अधिनियम 2005 की धारा 12 के अंतर्गत कौन आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकता है। यह एमपी हाई कोर्ट एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है कि under section 12 of the protection of the women from the domestic violence act 2005 who may present an application. तो ऑप्शन है aggrieved person, protection officer, any other person on behalf of the aggrieved person और ऑल आर करेक्ट।
तो मतलब घरेलू हिंसा से महिलाओं के संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत व्यथित व्यक्ति भी कर सकता है, संरक्षण अधिकारी भी कर सकता है और व्यथित व्यक्ति के निमित्तता कोई अन्य व्यक्ति भी कर सकता है। मतलब एग्रीव्ड पर्सन भी कर सकता है, प्रोटेक्शन ऑफिसर भी कर सकता है और any other person on behalf of the aggrieved person. अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि the offences under section thirty two one of the protection of women from domestic violence act 2005 shall be. घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की धारा बत्तीस एक में अपराध होगा। Cognizable and non bailable, cognizable and bailable, non cognizable and bailable या non cognizable and non bailable. जैसा कि आप जानते हैं कि एक अपराध वे होते हैं जो संज्ञेय मामले के होते हैं और एक असंज्ञेय होते हैं, कॉग्निजेबल होते हैं और नॉन कॉग्निजेबल होते हैं। इसी प्रकार से बेलेबल भी होते हैं और नॉन बेलेबल, जिन्हें हम जमानती और गैर जमानती अपराध कहते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what kinds of order may be passed by a magistrate in case relating to domestic violence in favour of aggrieved women and against the respondent. Magistrate द्वारा घरेलू हिंसा से व्यथित महिला के पक्ष में और प्रत्यर्थी के विरुद्ध निम्नलिखित में से कौन सा आदेश पारित किया जा सकता है? ऑप्शन है protection order, monetary order, compensation order या ऑल आर करेक्ट. तो इसका राइट आंसर है ऑल आर करेक्ट, मतलब संरक्षण आदेश भी दिया जा सकता है, आर्थिक अनुतोष आदेश भी दिया जा सकता है, प्रतिकर आदेश भी दिया जा सकता है, मतलब सभी विकल्प इसमें सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि under the provision of the protection of women from domestic violence act in order of the temporary custody of the children of the aggrieved person may be passed by the magistrate. Option है सेक्शन 19, सेक्शन 20, सेक्शन 21 या सेक्शन 22। तो राइट आंसर है सेक्शन 21। इससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी पूरी वीडियो आप तक पहुंच जाए और लाइक कर दें। नेक्स्ट है what is the penalty under the protection of women from domestic violence act for breach of a protection order by the respondent. मतलब घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत प्रत्यर्थी द्वारा संरक्षण आदेश को उल्लंघन की दशा में उस पर शास्ति अधिरोपित की जा सकेगी। तो इसका राइट आंसर है imprisonment up to one year और विथ फाइन अप टू बीस हज़ार और बहुत, मतलब एक बार तक का कारावास होगा या तो बीस हज़ार रुपये देने पड़ेंगे या दोनों भी हो सकता है, एक हज़ार रुपये भी देने पड़ सकते हैं और बीस हज़ार रुपये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम की किस धारा के अधीन सद्भावपूर्वक की गई कार्यवाही के लिए संरक्षण प्रदान किया गया है? In which section of the protection of women from domestic violence act protection has been provided in a case for proceeding taken in good faith. Option है सेक्शन 30, सेक्शन 33, सेक्शन 35 या सेक्शन 36। तो राइट आंसर है सेक्शन 35। नेक्स्ट क्वेश्चन है the right to information is available to. काफ़ी बार यह क्वेश्चन आया है कि सूचना का अधिकार उपलब्ध है, the right of to information is available to किसके लिए है? सिटीजन के लिए है, सिटीजन और नॉन सिटीजन दोनों के लिए है, और ऑल पर्सन के लिए है, और ऑल आर करेक्ट. तो यह राइट टू इन्फॉर्मेशन सिर्फ व्यक्ति नागरिकों के लिए अवेलेबल है, जिन्हें हम सिटीजन कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, obligation of public authority has been provided under which section of the RTI Act. RTI Act की सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से यह एक क्वेश्चन है, काफ़ी बार यह पूछा जा चुका है कि लोक प्राधिकारी की बाध्यताएँ सूचना को अधिकार अधिनियम की किस धारा में उपबंधित हैं। ऑप्शन है सेक्शन 4, सेक्शन 5, सेक्शन 8 और सेक्शन 9। तो राइट आंसर है सेक्शन 4। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि central public authority shall provide information with which of the following days after receipt of the application. राज्य केंद्रीय लोक सूचना अधिकारी आवेदन प्राप्ति के निम्नलिखित दिनों के भीतर सूचना उपलब्ध कराएगा। तो 15 दिन के, 30 दिन के, 45 दिन के, 60 दिन के। यह एक हरा यह एक व्यक्ति को जानना चाहिए। इसका राइट आंसर है 30 दिन, 30 दिन के अंदर करवाएगा। नेक्स्ट है the provision as to third party information has be provided under which of the following section of the right to information act. पर व्यक्ति की सूचना संबंधी प्रावधान सूचना अधिकार अधिनियम की निम्नलिखित में से किस धारा में किया गया है? ऑप्शन है सेक्शन 6, सेक्शन 9, सेक्शन 10 या सेक्शन 11। तो राइट आंसर है सेक्शन 11। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य सूचना आयोग के आयुक्त शपथ लेंगे। Commissioner of the state information commission shall take oath before. तो राष्ट्रपति के समक्ष लेंगे, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष लेंगे, राज्यपाल के राज्य के राज्यपाल के समक्ष लेंगे या भारत के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष लेंगे। तो इसका राइट आंसर है the governor of state, governor of state के समक्ष लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आया है चाइल्ड मैरिज एक्ट से है। Under the section of the definition of a child is given in the provision of the Child Marriage Act 2006। बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 के अंतर्गत बालक को किस धारा में परिभाषित किया गया है? और यह इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि सेक्शन टू ए है ऑप्शन में, सेक्शन थ्री ए है, सेक्शन टू सी है और सेक्शन थ्री सी है। तो इसका राइट आंसर है सेक्शन टू ए। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which section is related to the provision for the appointment of a child marriage prohibition officer under the prohibition of child marriage act 2006। बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 की किस धारा के अंतर्गत बाल विवाह प्रतिषेध अधिकारी की नियुक्ति संबंधी प्रावधान है? ऑप्शन है सेक्शन 14, सेक्शन 15, सेक्शन 18 या सेक्शन 16। तो सेक्शन 16 या धारा 16 इसका राइट आंसर है। अब बात करते हैं 103 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि under section 13 of the prohibition of child marriage act 2006 who may issue injunction order. तो ऑप्शन है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, हाई कोर्ट है, first class judicial magistrate of metropolitan magistrate है और none of these is correct है। तो बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 की धारा 13 के अंतर्गत आदेश कौन जारी कर सकता है? ऑप्शन है जिला न्यायालय, उच्च न्यायालय, प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट या महानगर मजिस्ट्रेट या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर है प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट या महानगर मजिस्ट्रेट। तो फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट और metropolitan magistrate is the right answer.
अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाल विवाह विवाह प्रतिषेध अधिकारी की शक्तियों एवं कर्तव्य बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 की किस धारा में वर्णित हैं? The power and the duty of the prohibition officer of the child marriage are defined under which section of the Prohibition of Child Marriage Act 2006? इसकी ऑप्शन है सेक्शन 19, सेक्शन 16, सेक्शन 20 या सेक्शन 17। तो राइट आंसर है सेक्शन 16। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 की किस धारा में महिलाओं को जेल की सजा से छूट प्रदान की गई है? तो ऑप्शन है धारा 14, धारा 11, धारा 15 या धारा 17। तो राइट आंसर है धारा 11, मतलब सेक्शन 11 के तहत। नेक्स्ट है एक वन हंड्रेड सिक्स नंबर का क्वेश्चन की under young person harmful publication act 1956 what shall be the age of a young person. अल्पवय व्यक्ति अपहानिकार प्रकाशन अधिनियम 1956 के अंतर्गत अल्पवय व्यक्ति की आयु क्या है? तो ऑप्शन है 16 साल से कम है, 20 साल से कम है, 18 साल से कम है या 21 साल से कम है। तो राइट आंसर है 20 साल से कम। नेक्स्ट है अल्पवय व्यक्ति अपहानिकार प्रकाशन अधिनियम 1956 की किस धारा में अपहानिकार प्रकाशन की परिभाषा दी गई है? और यह क्वेश्चन आ जाते हैं कि परिभाषा से रिलेटेड, तो इसका राइट आंसर है धारा 2 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अल्पवय व्यक्ति अधिनियम 1956 की किस धारा में अपहानिकार प्रकाशनों को अभिग्रहित एवं नष्ट करने की शक्ति वर्णित है? तो धारा 6 इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अल्पवय व्यक्ति अधिनियम 1956 की किस धारा में अपहानिकार प्रकाशन के विक्रय आदि के लिए शास्ति उल्लिखित की गई है? तो एक बात बता दूं, सीधे सीधे सेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहे हैं तो आपको याद होना चाहिए किस सेक्शन में किस चीज़ की डेफिनेशन डिफाइंड है। तो ऑप्शन है धारा 4, धारा 5, धारा 3 या धारा 7। तो धारा 3 इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है अल्पवय व्यक्ति अपहानिकार प्रकाशन अधिनियम मतलब the under the young person harmful publication act 1956 in which section government has the power to declare harmful publication fortified. तो ऑप्शन है सेक्शन 3, सेक्शन 5, सेक्शन 6 या सेक्शन 4। तो राइट आंसर है सेक्शन 4। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लैंगिक अपराधों से बालकों के संरक्षण अधिनियम 2012 के अंतर्गत विशेष न्यायालय के समक्ष कार्रवाइयाँ किस अधिनियम के अंतर्गत होंगी? तो ऑप्शन है civil procedure code, criminal procedure code, special provision या none of these is correct. तो राइट आंसर है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड CrPC। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है कि under the protection of children from sexual offences act 2012 who will conduct the cases before the special court.
लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 के अंतर्गत विशेष न्यायालय के समक्ष कौन कार्रवाइयों का संचालन करेगा? तो जिला लोक अभियोजन अधिकारी करेगा, शासकीय अधिवक्ता करेगा, विशेष लोक अभियोजक करेगा या अतिरिक्त जिला लोक अभियोजक करेगा। तो राइट आंसर है स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 के अंतर्गत विशेष न्यायालय अपराध का संज्ञान लेने के कितने दिनों के अंदर विचारण पूर्ण करने का प्रयास करेगा? तो छः माह, नौ माह, दो वर्ष या एक वर्ष। तो एक वर्ष इसका राइट आंसर है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 के अंतर्गत जो कोई किसी बालक पर लैंगिक उत्पीड़न करेगा उसे कितनी अवधि की कारावास की सज़ा दी जा सकती है? तो ऑप्शन है एक वर्ष का जुर्माना, तीन वर्ष का जुर्माना, पाँच वर्ष का जुर्माना या सात वर्ष का जुर्माना। तो तीन वर्ष का जुर्माना इसका राइट आंसर है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 के अंतर्गत किस धारा में लैंगिक उत्पीड़न को परिभाषित किया गया है? तो धारा 11 इसका राइट आंसर है। तो एक बात आपको बता दूं कि सेक्शन किस सेक्शन में क्या बताया गया है, सीधे सीधे आता है या डेफिनेशन आती है कि इस सेक्शन को किस सेक्शन में परिभाषित किया जा चुका है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 के अंतर्गत किस धारा में दुष्प्रेरण के लिए दंड निर्धारित है? मतलब abetment of commit an offence is punishable under which section? तो section 17 is the right answer. अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 के अंतर्गत किस धारा में बालकों को विधिक व्यवसायी की सहायता लेने का अधिकार दिया गया है? तो section 40 is the right answer. यह सीधे सीधे सेक्शन वाले क्वेश्चन है, इनमें कुछ पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, यह आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 के अंतर्गत बालक का कथन अभिलिखित किस धारा के अंतर्गत किया जाता है? धारा 22, धारा 24, धारा 26 या धारा 28। धारा 24 इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर पूछा गया है कि लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 की किस धारा के अंतर्गत मिथ्या परिवाद या मिथ्या सूचना के लिए दंड निर्धारित है? तो धारा 22, धारा 21, धारा 24 या धारा 25। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 की किस धारा के अंतर्गत किसी अपराधी को कारित करने के प्रयास से दंडित किया जाएगा? तो धारा 18 इसका राइट आंसर है। तो इससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, क्योंकि इस चैनल पर इससे पहले MP ADPO के 120 सेक्शन सॉल्व किए जा चुके हैं। एमपी हाई कोर्ट द्वारा आयोजित एमपी सिविल जज के पेपर सॉल्व किए जा चुके हैं 2018-2019 के और मेंस के पेपर और छत्तीसगढ़ सिविल जज के और एडीपीओ के। तो इस चैनल पर आपके लिए लॉ से रिलेटेड फुल जानकारी मिलेगी, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें जिससे कि आपके पास कोई भी वीडियो आ जाए।
और चैनल को लाइक कर दें, जिससे कि वीडियो आपके पास जल्दी से जल्दी आ जाए करेंगे। और हम जल्दी ही ADPO के कुछ करवाने जा रहे हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे 121 से आगे के क्वेश्चन की। तो इस वीडियो में हमने 40 क्वेश्चन सॉल्व करे 80 से लेकर 120 तक। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन अगली वीडियो में सॉल्व करेंगे। धन्यवाद।